Hey guys, welcome to the Study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 11 से। देखिए आपकी यहाँ पर Book-1 चल रही है, यानी भारत भौतिक पर्यावरण। इसी में आज हम यहाँ पर अध्याय पांचवा कवर करेंगे, यानी प्राकृतिक वनस्पति के बारे में अध्याय ये है। यहाँ पर आज हम इसमें जो है इसका Part-1 कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर और क्या-क्या नोट डाउन करना है। देखिए जैसा कि आप सभी लोग अवगत हैं कि हमारा भारत भौगोलिक दृष्टि से एक संपन्न देश है, यानी कि हमारे यहाँ अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ लगभग सभी प्रकार की जलवायु आपको देखने को मिल जाएगी। यानी समुद्री जलवायु आपकी बोल सकते हैं आपकी, ठीक है, मरुस्थलीय जलवायु भी हमारे यहाँ है। यहाँ पर आपके यहाँ रेगिस्तानी प्रकृति की आपकी यहाँ जलवायु पाई जाती है। यहाँ पर आप ठंडे एकदम से यानी शीत जलवायु आपके यहाँ देखने को मिल जाएगी। यानी, यानी आपके भारत के भौगोलिक ढांचा ही इस प्रकार का है, भारत की विशालता ही इतनी बड़ी है कि यहाँ पर आपको हर प्रकार की जलवायु आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपने पढ़ा भी है कि भाई जहाँ पर जलवायु की भिन्नता होती है तो वहाँ की प्राकृतिक वनस्पति में भी भिन्नता पाई जाती है। भिन्न जो वनस्पतियाँ हैं वो जलवायु पर निर्भर होती हैं, तो उस कारण हमारे देश में भिन्न भिन्न वनस्पतियाँ देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि चैप्टर की यहाँ पर जो है हेडलाइन है कि प्राकृतिक वनस्पति है, तो पहले तो ये जानते हैं प्राकृतिक वनस्पति होती क्या है। देखिए वास्तव में प्राकृतिक वनस्पति से अभिप्राय उस वनस्पति से है जो किसी बिना बाहरी हस्तक्षेप से उगता है, यानी कि इसे उगाने के लिए किसी ने यहाँ पर इसका ना तो बीज बोया है, ना तो इसकी रखवाली की है, ना इसको पानी दिया है, यानी इसको प्रकृति ने सींचा है, ठीक है। यानी प्रकृति ने सींचा है, यानी कि कहीं से भी लाकर ये बिखेर दिए गए हैं पशु पक्षियों के द्वारा, हवा के द्वारा, ठीक है, या फिर पेड़ों के द्वारा स्वतः ही बीज जो है यहाँ पर गिर गए हैं जमीन में और वो अपने आप ही प्रकृति ने इनका संपोषण किया है, इसलिए इसे प्राकृतिक वनस्पति की संज्ञा दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसमें पहला पॉइंट नोट कर लेना प्राकृतिक वनस्पति के बारे में कि प्रापक-, प्राकृतिक वनस्पति से अभिप्राय उसी पौधा समुदाय से है, ठीक है, जो लंबे समय तक बिना किसी बाहरी हस्तक्षेप के उगता है और वहां पाई जाने वाली मिट्टी और जलवायु परिस्थितियों में स्वयं को ढाल लेता है, मैं स्वयं को ढाल लेता है। ये प्राकृतिक वनस्पति, वनस्पति की परिभाषा है। अब देखिए आप ये सभी जानते हैं कि हमारा जो देश है, ठीक है, तो यहाँ पर विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। हिमालय पर्वतों पर शीतोष्ण कटिबंधी, पश्चिमी घाट, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर यहाँ पर उष्णकटिबंधीय वर्षा वन और कुछ डेल्टा वाले क्षेत्रों में मैंग्रोव वन, जैसे सुंदरवन डेल्टा है हमारे यहाँ, ठीक है, राजस्थान में मरुस्थली, अर्धमरुस्थली, कांटेदार जो वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, ये सब चीज़ें आप जानते हैं। तो उन्हीं का हम यहाँ पर विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो हमने सबसे पहले हमने, हमने, हमने भारतीय वनों को यहाँ पर डिवाइड किया है कि भारत में वन या भारत में जो वनस्पतियाँ हैं वो कितने प्रकार की हैं। तो आप यहाँ पर हेडिंग डाल लेना यहाँ पर कि भारतीय वनों के प्रकार, भारतीय वनों के प्रकार। देखिए अगर हम भारतीय वनों को अगर डिवाइड करें तो हमने यहाँ पर पांच प्रकारों में विभक्त किया है। पांच प्रकारों में हमने भारतीय वनस्पतियों को या वनों को विभक्त कर लिया है, ठीक है। वनों से अभिप्राय वनों में पाई जाने वाली विभिन्न भ-, जो वनस्पतियां हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर उन वनों को हम देखते हैं वन बाई वन करके। अब देखिए इसमें पहली हेडिंग आप डालेंगे यहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। उष्णकटिबंध आप जानते हैं यानी कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच वाली स्थिति जो है उष्णकटिबंध की स्थिति होती है, ठीक है। तो वो उन वनों का जिक्र यहाँ पर किया गया है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर गर्मी अत्यधिक होती है, गर्मी अत्यधिक होने की वजह से यहाँ पर वर्षा भी अच्छी खासी होती है, तो यहाँ पर सदाबहार प्रकृति के वन पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें उष्णकटिबंधीय सदाबहार या अर्ध सदाबहार का मतलब ये है कि कुछ वन ऐसे भी होते हैं सदाबहार में जहाँ पर जो है कम वर्षा पहुँच पाती है, तो वो अर्ध सदाबहार वाली कैटेगरी में रख दिए हैं, ठीक है। तो अपने यहाँ बताया गया है भारत में वन ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। देखिए पहले सबसे पहले हम भौगोलिक स्थिति पर थोड़ा देख लेते हैं। आपके सामने ये आप स्थिति है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर दिखाया गया है उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। देखिए ये देखिए, एक तो आपका उष्णकटिबंध में आपका उष्ण जो पड़ रहा है, यानी आपको पता होगा कि हमारे यहाँ कर्क रेखा होकर गुजरती है, आठ राज्यों से आप देख पा रहे हैं ये कर्क रेखा होकर गुजर रही है। इसके नीचे वाला जो कटिबंध है वो उष्णकटिबंध है, ठीक है। और उष्णकटिबंध के अलावा भी यहाँ पर जो जलवायु की प्रकृति है, जलवायु की भिन्नता है, वो भी प्रभावित करती है किसी वनस्पति को उगने में। तो आपको पता है कि हमारे वेस्टर्न घाट यानी पश्चिमी घाट जिसे सह्याद्री भी बोलते हैं, इस पर अच्छी खासी वर्षा होती है, ठीक है। दक्षिण पश्चिमी मानसून से यहाँ पर अच्छी खासी वर्षा देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो वनस्पति पाई जाती है, वो वनस्पति जो पाई जाती है उस वनस्पति को हम यहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार और अर्ध सदाबहार वन कहते हैं। आप देख पा रहे होंगे ये डार्क सा रीजन जो है और ये लक्षद्वीप वाला रीजन भी है, यहाँ पर ही दिखाया गया है डार्क में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह है भारत में, ठीक है, बंगाली खाड़ी में यहाँ पर भी दिखाया गया है। यहाँ पर या क्या उगता है, यहाँ पर आपकी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। कुछ वन आपके उष्णकटिबंधीय सदाबहार यहाँ पे दिखाया गया है, पूर्वी घाट पर भी पाए जा रहे हैं। पूर्वी घाट यानी आपका एक थोड़ा सा यहाँ पर रीजन है, ठीक है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु से लगा हुआ थोड़ा सा रीजन है। ऊपर यहाँ पे दिखाया गया है उड़ीसा बंगाल वाला रीजन है, थोड़ा सा फिर आपका पूर्वोत्तर भारत वाला यानी अरुणाचल प्रदेश के नीचे वाला जो रीजन है, यहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जा रहे हैं, ये बताया गया है यहाँ पर इस मैप में। तो चलिए अब देख लेते हैं, सबसे पहले फटाफट यहाँ पर लिख लेते हैं पहला वन पॉइंट। यहाँ पर पहला पॉइंट यहाँ पर यही है इसमें, आ, ये वन पश्चिमी घाट की पश्चिमी ढाल पर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियों पर, इसके अलावा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर पाए जाते हैं। पहली बात तो आप ये लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए ये वन उगते कहाँ पर हैं, ये वन वहाँ पर पाए जाते हैं जहाँ पर वार्षिक वर्षा जो होती है वो 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है और औसत वार्षिक तापमान 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है। यानी कि यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है और औसत वर्षा जो है 200 डिग्री सेंटीमीटर से अधिक होती है। तो वहाँ पर ये वन पाए जाते हैं, 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। तो यहाँ पर आप इसी में लिख लेना सब पॉइंट करके, ये यहाँ पर लिख लेना, ये उष्ण और आर्द्र, ठीक है, ये उष्ण और आर्द्र प्रदेशों जहाँ में जहाँ वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक और औसत वार्षिक तापमान 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है, ठीक है, यानी कि ये वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, जहाँ पर वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक हो रही है और वार्षिक तापमान 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो रहा है, ठीक है, तो ये वहाँ पर पाए जाते हैं।
अब देखिए ये अगर वन देखा जाए, ये ऊपर से देखने में इतने सघन होते हैं कि इनका जो धरातल है, धरातल भी आप नहीं देख पाएंगे। यानी मैं एग्जांपल देता हूँ कि ये धरातल है और यहाँ पर वन इस तरह से है, यहाँ पे वनों के पेड़ वगैरह हैं, तो ऊपर से अगर हम देखने की कोशिश करें तो हमें यहाँ बिल्कुल ज़मीन दिखती नहीं है, बिल्कुल सघन, बिल्कुल कवर्ड होते हैं, ठीक है। यानी इनकी वृक्षों की पत्तियाँ या डालियाँ आपस में फंसी हुई होती हैं और ऊपर से देखने पर बिल्कुल ज़मीन नहीं दिखती है, सघन होते हैं, बहुत ज़्यादा सघन होते हैं ये, ठीक है। जैसे आप देख पा रहे हैं सदाबहार वन, देखिए ये ब्लैक एंड व्हाइट चित्र है, कलर्ड अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कुछ इसी तरह के मिलेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड पॉइंट आप नोट करेंगे इसी में, देखिए सेकंड पॉइंट आप ये वाला बना दीजिए, ठीक है, ये सेकंड पॉइंट आप बना दीजिए। थर्ड पॉइंट यहाँ पे नोट करेंगे, यहाँ पर थर्ड पॉइंट यहाँ पे कि ये वन सघन और परतों वाले होते हैं, ये वन जो होते हैं सघन और परतों वाले होते हैं। देखिए इनमें जो वृक्षों की लंबाई है वो 60 मीटर या इससे अधिक हो सकती है, ठीक है। यानी पहली बात यह है, ये वन सघन और परतों वाले होते हैं। परत मतलब पहली परत, यानी परत दर परत, यानी कुछ ऐसा भी होता है कि अर्ध सदाबहार वन होते हैं, वहाँ पे कम परतें होती हैं, सदाबहार वनों में ज़्यादा परतें होती हैं, ठीक है। तो आप और वृक्ष जो होते हैं वो 60 मीटर से अधिक लंबे होते हैं। थर्ड पॉइंट आपका यही है, ठीक है। अब देखिए इनके मुख्य वृक्ष कौन से हैं, थर्ड का सब पॉइंट आप नोट करेंगे। इनके जो मुख्य वृक्ष अगर देखें, ठीक है, तो इनमें पाई जाने वाली मुख्य वृक्ष प्रजातियां कौन कौन सी हैं, रोजवुड, महोगनी, एनी और एबनी। यानी इनमें इनकी मुख्य प्रजातियां रोजवुड, महोगनी, एनी और एबनी हैं, ये लिख लेना आप, ठीक है। ये आप चौथा पॉइंट कर लेना, ठीक है, ये चौथा पॉइंट कर लेना। अब देखिए यहाँ पर एक बात बताई गई है कि भाई यहाँ पर सघन क्यों होते हैं और रीजन बताया गया। रीजन ये बताया गया यहाँ पे विभिन्न, देखिए वन में एक कोई एक जैसी वनस्पति नहीं पाई जाती, विभिन्न वनस्पतियां पाई जाती हैं। तो हो सकता है किसी वनस्पति का फूल आने का टाइम हो या किसी वनस्पति को जो है फिर से उगने का टाइम हो, तो यहाँ पर चक्र वो चलता रहता है। इस चक्र की वजह से वन ये सदा, सदा जो है हरे भरे बने रहते हैं, ये बात यहाँ पे कही गई है, ठीक है। चौथा पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं इसमें। अब पांचवी स्थिति है अर्ध सदाबहार वन, ठीक है। तो ये कहाँ पाए जाते हैं, यानी कि ये पाए जाते हैं यहाँ पर कम वर्षा होती है। तो पांचवा पॉइंट लिख लेना कि अर्ध सदाबहार वन इन्हीं क्षेत्रों में अपेक्षाकृत कम वर्षा वाले भागों में पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इनकी विशेषता ये है कि ये वन जो होते हैं वो सदाबहार भी हैं और आर्द्र पर्णपाती वनों के मिश्रित रूप है। आर्द्र पर्णपाती का मतलब ये है कि जो नमी वाले हैं और अपने पत्ते गिरा देते हैं। पर्णपाती का मतलब ये होता है पत्ते गिराने वाले, तो इनका ये मिश्रित रूप होते हैं, ठीक है। अब देखिए नोट कर लिया होगा आपने, इसी में सब पॉइंट। देखिए इनमें मुख्य वृक्ष कौन कौन से हैं, इनमें मुख्य प्रजातियां साइडर और होलक और कैल हैं। यानी अर्ध सदाबहार वनों की मुख्य वृक्ष प्रजातियां जो हैं वो साइडर, होलक और कैल हैं, ये लिख लेना आप, ठीक है। पांचवें का सेकंड सब पॉइंट करके। अगर हम बात करें तो हमारे देश में जब रेल लाइन का विस्तार हुआ था, आपको पता है कि अठारह सौ तिरपन में हमारे यहाँ रेल लाइन का विस्तार स्टार्ट हो गया था अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। और आपको ये भी पता है कब ये ट्रेन चलाई गई थी, तो वो भी आपको पता होगा डेट। तो अठारह सौ तिरपन में जब हमारे यहाँ रेल लाइन पड़ रही थी, बिछ रही थी, तो उस दौरान अंग्रेजों ने जो सदाबहार वन है, सदाबहार वनों की वृक्षों की लकड़ी का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया, क्योंकि रेल की पटरियों में जो गाटर की आवश्यकता पड़ती है और ये चूंकि सदाबहार वनों की लकड़ी मजबूत प्रकृति की होती है, तो ये सबसे ज़्यादा इनका दोहन किया गया, ठीक है।
तो छठा पॉइंट आप लिख लेना यहाँ पर कि अंग्रेजों ने बड़े पैमाने पर, अंग्रेजों ने बड़े पैमाने पर इनका दोहन किया, इनका दोहन किया, ठीक है। इसी में लिख लेना, उन्होंने गढ़वाल और कुमाऊं में पाए जाने वाले ओक के स्थान पर चीड़ के पेड़ उगाए जो रेल पटरी बिछाने के लिए आवश्यक थे। यानी कि उन्होंने ये किया कि भाई उन्होंने, देखिए ये नोट करके छठा पॉइंट में बनाना है, नोट करके लिख लेना ये। इन्होंने क्या किया, अपने व्यावसायिक मुनाफे के लिए जो वहां पर प्राकृतिक वनस्पति के तौर पर उग रहे थे जो पेड़, उन पेड़ों को हटाकर यहाँ पे इन्होंने क्या उगाए, इन्होंने उगाए फिर यहाँ पे चीड़ के पेड़ और ओक के पेड़ उगाए, ठीक है। यानी इनके स्थान पर रेल पटरी बिछाने के लिए आवश्यक थे, ठीक है, यानी ओक के स्थान पर चीड़ के पेड़ उगाए। तो नोट करके ये लिख लेना। तो ये तो आपका यहाँ पर आपने देख लिया, यानी पहले प्रकार के वन आपने देख लिए, सदाबहार और अर्ध सदाबहार वनों की विशेषता देख ली। दूसरी हेडिंग आपकी जो है ये है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। पर्णपाती से प्राय यही है पत्ते गिराने वाले वन। अब देखिए पत्ते गिराने वाले वन जो है इन्हें प्राय मानसूनी वन भी कहा जाता है, यानी मानसून पूर्व सीजन से पहले ये अपने पत्ते गिरा देते हैं और जैसे ही मानसून आता है मानसून में फिर से ये हरे आ जाते हैं, यानी हरे हो जाते हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा वनस्पति भारत में मानसून वन यही पाए जाते हैं देखने को अगर देखा जाए तो, ठीक है। ये लिखा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, तो हल्का ग्रे में है, लाइट ग्रे में है जो देख पा रहे होंगे पूरा भारत, यानी ये पूरा आप देख पा रहे हैं, पूरी बेल्ट ये देख पा रहे हैं, ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन वाली बेल्ट है, ठीक है। ऊपर तक देख पा रहे हैं, ये बहुत बड़े भाग, विस्तारित भाग में पाए जा रहे हैं ये। तो यहाँ पर पहला पॉइंट इसमें लिख लेना कि भारतवर्ष में ये वन बहुतायत में पाए जाते हैं और इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम मानसूनी वन भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि मानसून पर निर्भर करते हैं ये। अब देखिए ये उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं, यहाँ पर जो वर्षा है वो 70 से लेकर 200 सेंटीमीटर के बीच होती है, ये लिख लेना आप, ठीक है। अगर हम इन्हें डिवाइड करें तो इन्हें जल उपलब्धता के आधार पर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है, इन्हें भी दो भागों में विभाजित किया है। एक तो आर्द्र, यानी आर्द्र का मतलब होता है नमी युक्त, और दूसरा है शुष्क, ठीक है। तो इन्हें दो प्रकार से हमने डिवाइड किया है। तो थर्ड पॉइंट आप यहाँ नोट कर लेना इसमें कि जल उपलब्धता के आधार पर हमने इन वनों को, ठीक है, दो भागों में विभाजित किया है, इन, इन वनों को दो भागों में विभाजित किया है। अब देखिए इसी में पहली सब हेडिंग आप ऐसे करके बना देना, इसमें लिख लेना आर्द्र पर्णपाती वन, ठीक है। इसमें पहला सब पॉइंट बना देना, पहले सब हेडिंग इसी में कि आर्द्र पर्णपाती वन, ठीक है, यानी आर्द्र पर्णपाती, इसी में थर्ड का पहला सब पॉइंट आर्द्र पर्णपाती वन, ठीक है, ऐसे डाल लेना। अब देखिए ये कहाँ पाए जाते हैं, ये वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पे वर्षा 100 से लेकर 200 सेंटीमीटर के बीच होती है, ठीक है, यानी कि लिख लेना जहाँ वर्षा 100 से दो सेंटी दो सेंटीमीटर के बीच होती है। ये इनका मुख्य स्थान इसी में, यानी कि पहले सब पॉइंट का सब पॉइंट है, ये वन उत्तर पूर्वी राज्यों हिमालय के गिरिपाद, ये गिरिपाद का मतलब जानते होंगे, हिमालय के निचला वाला स्थान, ये वाला हिस्सा गिरिपाद बोला जाता है, ठीक है। बिल्कुल पैरों, यानी गिर का गिरिपाद का मतलब ये होगा पैरों की तरफ, पैर का मतलब ये बिल्कुल निचला वाला हिस्सा जो है इसे गिरिपाद बोलते हैं, ठीक है। तो ये वन कहाँ पाए जाते हैं, उत्तर पूर्वी राज्यों में, हिमालय के गिरिपाद में, पश्चिमी घाट जिसकी जिसका जिक्र अभी मैंने किया था, पश्चिमी घाट यानी ये वाला रीजन क्या है आपका, पश्चिमी घाट वाला रीजन है, पूर्वी घाट पर हल्के से पाए जाते हैं। तो वही बात यहाँ पर लिखी हुई है, तो यहाँ पर आप लिख लेना इसमें सब पॉइंट करके कि ये वन उत्तर पूर्वी राज्यों, हिमालय के गिरिपाद, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढालों और ओडिशा में उगते हैं। ठीक है, कहाँ पर? उड़ीसा में उगते हैं ये। ठीक है, अब देखिए इनके वृक्षों में कौन कौन से वृक्ष प्रमुख हैं। तो यहाँ पर थर्ड का पहला सब पॉइंट का ये ए सब पॉइंट बना देना और इसे बी सब पॉइंट बना देना। ठीक है, यहाँ पर कौन कौन से वृक्ष उगते हैं इनमें? इनमें सागवान, शाल, शीशम, ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर हुर्रा, महुआ, आंवला, सेंवल, कुसुम और चंदन आदि प्रजातियां के वृक्ष इन वनों में पाए जाते हैं। ठीक है, ये नोट कर लिया होगा। तो ऐसे करके आर्द्र पर्णपाती की विशेषता आपने जान ली कि ये कहाँ पर उगते हैं, जहाँ पर वर्षा 100 से लेकर 200 सेंटीमीटर के मध्य होती है, और आपने स्थान भी पता कर लिया कहाँ पर, और इनके वृक्षों के बारे में भी जिक्र हो गया है। ठीक है, अब दूसरी जो वन है, थर्ड का सेकंड सब पॉइंट यहाँ पे कहता है, ये है शुष्क पर्णपाती वन। ठीक है, शुष्क पर्णपाती का जैसा कि नाम है कि भाई इनमें नमी नहीं है और वर्षा कम वर्षा वाले स्थानों पर उगते होंगे, तो ये वहाँ उगते हैं जहाँ वर्षा 70 से 100 सेंटीमीटर होती है। लिख लेना, जहाँ वर्षा 70 से 100 सेंटीमीटर होती है। ठीक है, अब देखिए इनकी विशेषता ये है, चूंकि वर्षा इन्हें कम मिल रही है तो इन वनों में प्राय जो है कांटेदार वृक्षों की जो है उपलब्धता ज़्यादा होती है। ठीक है, क्योंकि कांटेदार वृक्ष ज़्यादा होते हैं, और कांटेदार वृक्ष क्यों होते हैं वो भी आप जानते होंगे कि कांटेदार वृक्ष इसलिए होते हैं कि अपने आप को शुष्क, यानी कि शुष्क शुष्क तो होते हैं, यानी पानी कम मिलता है, तो अपने आप को जीवित रखने के लिए क्या करते हैं वृक्ष, उनके तने वगैरह पर उनकी पत्तियाँ वगैरह जो होती हैं कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं, ताकि उनमें बाष्पोत्सर्जन है, बाष्पोत्सर्जन कम से कम हो और वृक्ष अपने आप को जीवित बचाए रख पाएँ। ठीक है, इसलिए ये कांटे हो जाते हैं पेड़ों पर, और ये आपने पहले पढ़ भी चुके हैं इसके बारे में, मैंने पूर्व में बता भी दिया है मैंने। ठीक है, तो यहाँ पर इसमें लिख लेना, इसी में सब पॉइंट करके यहाँ पर सेकंड सब पॉइंट का ए सब पॉइंट है। ठीक है, इसमें लिख लेना कि आर्द्र क्षेत्रों में, आर्द्र क्षेत्रों में ये वन, ठीक है, आर्द्र क्षेत्रों में ये वन, ये पर्णपाती और शुष्क क्षेत्रों की ओर कांटेदार वनों में मिल जाते हैं। यानी आर्द्र क्षेत्र जो होते हैं वहाँ पर ये पर्णपाती प्रकृति के, और यहाँ पर शुष्क क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये कांटेदार वनों के रूप में मिल जाते हैं। ठीक है, अब देखिए ये जो वन है यहाँ पे इसका सेकंड सब पॉइंट का बी सब पॉइंट सब सब पॉइंट है, ये वन प्रायद्वीप में, ये वन कहाँ कहाँ मिलते हैं ये भी आप लिख लेना। ये वन प्रायद्वीप में अधिक वर्षा वाले भागों और उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानी भागों में ये पाए जाते हैं। ठीक है, ये आपने लिख लिया हुआ है। इनके प्रमुख वृक्ष कौन कौन से हैं? ठीक है, इनके प्रमुख वृक्ष वही हैं, यानी आप लिख लेना इसमें सी सब पॉइंट करके, इनके प्रमुख वृक्ष जो हैं इन वनों में पाए जाने प्रमुख मुख्य वृक्ष तेंदू, पलास, अमलतास, बेल, खैर, अक्सलवुड इनके प्रमुख वृक्ष हैं। ठीक है, ये नोट कर लिया होगा आपने। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आपके दूसरे प्रकार के वन पर्णपाती, पत्ते वाले वन आपको पता ही चल गया। ठीक है, पर्णपाती का मतलब होता है जो अपने पत्ते गिरा देते हैं। ठीक है, और जैसी वर्षा होती है वैसे ही अपने फिर से हरे हो जाते हैं। तो पर्णपाती वनों के बारे में आपने जान लिया। आगे बढ़ते हैं उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन। कांटेदार वन कहाँ हमारे यहाँ पाए जाते हैं? तो तीसरी आपकी हेडिंग, तीसरा प्रकार आपका वनस्पति का है ये उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन। ठीक है, तो यहाँ की बात कर लेते हैं। देखिए ये वन उन भागों में पाए जाते हैं जहाँ पर वर्षा जो होती है वो 50 सेंटीमीटर से कम होती है। तो आप यहाँ पर लिख लेना पहला पॉइंट कि जहाँ वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है।
ठीक है, वहाँ पर पाए जाते हैं। और इन वनों में जो है कई प्रकार की घास और झाड़ियाँ मिलती हैं, ठीक है। पहले का सब पॉइंट यही है कि यानी इन वनों में कई प्रकार की हम घासें और झाड़ियाँ देखने को मिलती हैं। मूलतः ये जो वन है, यानी कि ये वन जो है आपके दक्षिण पश्चिम, यानी इसमें दक्षिण पश्चिमी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, एमपी, यूपी और अर्धशुष्क इनके क्षेत्र शामिल हैं इनमें, ठीक है। और इनकी जो प्रमुख प्रजातियां हैं, इनकी प्रमुख प्रजातियों में अगर बात करें, ठीक है, तो इनमें पाई जाने वाली मुख्य प्रजातियां बबूल, बेर, खजूर, नीम, खेजड़ी और पलास हैं, ठीक है। तो इन ये उनकी मुख्य प्रजातियां हैं, ये भी लिख लिया होगा। देखिए यह यहाँ पर आपने इनकी विशेषताएं लिखनी है, यहाँ पे तीनों पॉइंट। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगले वन आते हैं आपके पर्वतीय वन। देखिए पर्वतीय वनों की विशेषताएं ये है कि यहाँ पर आपको सभी प्रकार की वनस्पति देखने को मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो आ, आपके जो उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन है वो नहीं मिलते हैं यहाँ पर, ठीक है। कांटेदार वनों को छोड़कर बाद बाकी यहाँ पर आपको सारी विशेषताएं इन वनों पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, पर्वतीय वनों में। तो पर्वतीय वनों को थोड़ा लेकर आपको देखिए यहाँ पर पर्वतीय वनों का दो तरह से जिक्र किया गया है, वो मैं बता दे रहा हूँ। देखिए पहली बात तो आप चौथा हेडिंग डाल लीजिए, जो वनों का प्रकार हमने डिवाइड किया है पर्वतीय वनों का, चौथी हेडिंग डाल लीजिए। देखिए यहाँ पर हमने भारत के जो वन हैं उन्हें दो प्रकार से विभाजित किया है। एक तो हमारे जो पश्चिमी यानी हिमालय, ये वाला जो रीजन बोला जाता है, ये आप जो रीजन देख पा रहे हैं ये आपका पश्चिमी हिमालय वाला रीजन बोला जाता है, और ये आपका पूर्वी हिमालय वाला रीजन बोला जाता है। ये रीजन कुछ ज़्यादा ऊंचा है, ये रीजन अपेक्षाकृत कम नीचे यानी कम ऊंचा है, ठीक है, इसकी ऊंचाई कम है, ये बात आप पढ़ चुके हैं भूगोल में ऑलरेडी। तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई इसमें विविधताएं ज़्यादा देखने को मिलती हैं, इसमें विविधताएं थोड़ी कम देखने को मिलती हैं, और वैसी वनस्पतियों की दोनों में भिन्नताएं हैं। यानी अगर आप हिमालय की चर्चा करें, हिमालय में पाई जाने वाली वनस्पतियों की चर्चा करें, तो आपको दोनों चीज़ें अलग अलग तरीके से डिफाइन करनी होंगी। यानी यहाँ वाले वन अलग होते हैं और यहाँ वाले वन अलग होते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्रजातियाँ ज़्यादा पाई जाती हैं और यहाँ पर प्रजातियाँ थोड़ी कम पाई जाती हैं, ठीक है, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये मैं ऑलरेडी बता दे रहा हूँ, क्योंकि इस लाइन में, इस टॉपिक में पूरा दोनों को समग्र रूप से दिखाया दिखाया गया है, और मेरी कोशिश यही रहेगी कि वहाँ पर आपको पॉइंट टू द पॉइंट बताता जाऊँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि भाई ये कौन सी साइड के वन है, कहाँ पर पाए जा रहे हैं, ठीक है, उस हिसाब से आप अपने आप को डिवाइड कर लेना। अब देखिए अमूमन क्या होता है, आप पहाड़ की बात करें तो पहाड़ इस तरह का पहाड़ होता है, ठीक है, कि गिरिपाद में कुछ अलग पाई जाएगी वनस्पति, उससे ऊपर वनस्पति का स्तर कुछ अलग होगा, क्योंकि जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाते हैं ऊंचाई बढ़ती जाती है, तापमान में अंतर आता जाता है, तापांतर की वजह से क्या होता है, ऊपर ऊपर वनस्पतियों की जो सघनता है वो कम होती जाती है, ठीक है। तो आपने अभी देखा गिरिपाद में कैसे सदाबहार वन पाए जाते हैं, ठीक है, तो उनके बारे में आपने देख लिया अभी। अब आगे यहाँ पर बढ़ते हैं, इसमें अब देख लिखते हैं पर्वतीय वनों के बारे में, जानते हैं क्या क्या होता है पर्वतीय वनों में, ठीक है। तो यहाँ पर आप पहला पॉइंट यही लिखना कि पर्वतीय क्षेत्रों में ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटने के साथ प्राकृतिक वनस्पति में भी बदलाव आता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पहली बात तो मैंने अभी आपको बताया कि जो वन है, हिमालय के वनों को दो भाग में डिवाइड कर लिया है इन्होंने, यानी हिमालय में आपका पश्चिमी वाला रीजन, ठीक है, वेस्टर्न वाला रीजन और ईस्टर्न वाला रीजन, ऐसे करके इन्होंने बताया है। और पर्वतों में इन्होंने अपने यहाँ दो तरह के पर्वत लिए हैं, एक तो हिमालयन रीजन वाला पर्वत आपका ये हो गया, इसे नॉर्थ रीजन के पर्वत बोला गया है, ठीक है, यानी उत्तर पर्वतीय वन बोला गया है। कुछ इन्होंने दक्षिण पर्वतीय वन, दक्षिण पर्वतीय वन मतलब कि यहाँ पर जो पर्वतमाला पाई जा रही है सह्याद्री वाली, उस पर्वतमाला पे पाए जाने वाले वन, उनका जिक्र और किया है यहाँ पर। ये मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर पॉइंट टू द पॉइंट में चल रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाएं। तो यहाँ पर इसमें सब पॉइंट लिख लेना कि इन वनों को हमने दो भागों में बांटा जा सकता है, इन वनों को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहली सब हेडिंग इसमें यही है, यहाँ पर, यहाँ पर आप डालेंगे उत्तरीय पर्वतीय वन, ठीक है, यानी कि हिमालय वाले वन, ठीक है। तो उत्तरी पर्वतीय वन, तो सबसे पहले इसमें, इसी में सबसे पहले हम पॉइंट टू द पॉइंट लिखना शुरू कर रहे हैं उत्तरी पर्वतीय वन में, ठीक है। देखिए इन पॉइंट्स में अब मैं सब पॉइंट नहीं, यहाँ पे आप पॉइंट के रूप में ऐसे करके लिखवा दूंगा, समझ जाएंगे आप, इसी में भाषा लिखी हुई है ये, ठीक है। तो आपका सब हेडिंग आपकी इसमें देख ली आपने, पर्वतीय वन के अंदर सब हेडिंग आपकी जो आपकी पड़ रही है ये है उत्तरी पर्वतीय वन, ठीक है। तो इनकी बात करते हैं, ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। देखिए ये हिमालय के गिरिपाद में, ठीक है, ये पर्णपाती वन पाए जाते हैं यहाँ पर। तो आप यहाँ पे पहला पॉइंट लिख लेना, हिमालय के गिरिपाद पर पर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जैसे ही हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे, यानी हिमालय के गिरिपाद पर यहाँ पर्णपाती वन, सदाबहार पर्णपाती मिक्स पाए जाते हैं यहाँ पर, और जैसे ही हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे लिखा है, इसके बाद 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई पर आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो पहले का पॉइंट सब पॉइंट लिख लेना। इसके बाद क्या होता है कि इसके बाद जो 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई है, यानी कि 1000 से लेकर जो 2000 मीटर की ऊंचाई है, यहाँ पर कैसे वन पाए जाते हैं, यहाँ पे पाए जाते हैं आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय प्रकार के वन पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपने नोट कर लिया होगा। अब वहीं बात करें उत्तर पूर्वी भारत की पहाड़ियों की, ये तो जो वन जो विवरण दिया गया है ये कहाँ का दिया गया है, ये पश्चिमी, ठीक है, यानी आपका जो पश्चिमी हिमालय है वहाँ का विवरण दिया गया है, यानी इस साइड वाला जो हिमालय है यहाँ की वनस्पतियों का विवरण दिया है इन्होंने। अब यहाँ की वनस्पतियों का विवरण दिया जा रहा है, ठीक है, ये आप ध्यान रखना है इसमें। तो वही यहाँ पर बात बताई गई है, बार बार मैं मैप में ले जाने का मतलब ये है कि आप जल्दी से इसे जान जाएं पूरा प्रोसेस। तो यहाँ पर वही बात है, यानी सब पॉइंट लोड कर लेना इसमें कि उत्तर पूर्वी, अगला सब पॉइंट, सेकंड सब पॉइंट, उत्तर पूर्वी भारत की उत्तर पहाड़ी श्रृंखला, यहाँ पे लिख लेना, उत्तर पूर्वी भारत की उत्तर पहाड़ी श्रृंखलाओं और पश्चिम बंगाल और उत्तरांचल के पहाड़ी इलाकों में चौड़ों चौड़े पत्ते वाले ओक और चेस्टनट जैसे सदाबहार वन पाए जाते हैं। यानी कि आपने ऊपर देखा कि ऊपर हिमालय के गिरिपाद में पर्णपाती टाइप के वन पाए जा रहे हैं, वहीं अगर हम पूर्वोत्तर हिमालय की बात करें तो यहाँ पर हमें सदाबहार वन पाए जा रहे हैं, ठीक है, सदाबहार प्रकृति के वन पाए जा रहे हैं गिरिपाद में, ठीक है। तो ये समझने की बात करते हैं, यानी कि ये जो वन है ये कहाँ के हैं, ये पश्चिमी हिमालय वाले हैं और ये पूर्वोत्तर हिमालय वाले वन हैं, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना, ये आप मत सोचना कि सर एक और तो ये बता रहे हैं और एक और ये बता रहे हैं, तो चाहे तो आप इसे लिख लेना शॉर्ट में, ये पश्चिमी हिमालय के हैं और ये उत्तर पूर्वी भारत की जो पहाड़ियाँ यानी हिमालय में ही हमने डिवाइड कर दिया है, तो हम बार बार में मेरा बताने का रीज़न ये है कि आप भूल ना जाएं, क्योंकि मुझे जब आप भूल जाते हैं तो मेरा सरदर्द क्रिएट करते हैं आप फिर, ठीक है, इसलिए बार बार मैं बता रहा हूँ। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डिवाइड जो डिवाइडेशन हुआ है, यानी कि अब क्या किया है राइटर्स ने, पहले तो राइटर्स ने यहाँ पे बता दिया गिरिपाद वाला स्तर बता दिया। अब ऊपर आपने देख लिया कि 1000 से 2000 मीटर पर आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय वन उग रहे हैं, ठीक है, पश्चिम साइड में। अब यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पर थोड़ा वनस्पति का प्रकार चेंज हो रहा है पूर्व में, ठीक है, यानी इस क्षेत्र से अभिप्राय यहाँ पे उत्तर पूर्वी भारत की बात हो रही है, उत्तर पूर्वी भारत में थोड़ा चेंज हो रहा है स्तर, यहाँ पे बताया गया है। सेकंड पॉइंट आप नोट कर लेना इसी में अब कि इस क्षेत्र में ब्रैकेट में लिख लेना उत्तर पूर्वी भारत में, ठीक है, 1500 से लेकर 1750 मीटर की ऊंचाई पर व्यापारिक महत्व वाले चीड़ के वन पाए जाते हैं। सेकंड पॉइंट में इस क्षेत्र में ब्रैकेट में उत्तर पूर्वी भारत में पंद्रह सौ साढ़े पंद्रह सौ से लेकर साढ़े सत्रह सौ मीटर की ऊंचाई पर व्यापारिक महत्व वाले चीड़ के वन पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसी ऊंचाई पर जो आपने 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई देखी थी ऊपर, जिसमें शीतोष्ण कटिबंध का जिक्र किया गया था ऊपर, ठीक है, तो शीतोष्ण कटिबंध वाली वनस्पतियों में अगर हम हिमालय का पश्चिमी भाग देखें तो पश्चिमी भाग में, सेकंड का सब पॉइंट, हिमालय के पश्चिमी भाग में बहुमूल्य वृक्ष प्रजाति देवदार, ठीक है, देवदार के वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पर लिख लेना सेकंड का सब पॉइंट, हिमालय के पश्चिमी भाग में बहुमूल्य वृक्ष प्रजाति देवदार के वन पाए जाते हैं, जिसकी लकड़ी अधिक मजबूत होती है, जिसकी लकड़ी और निर्माण कार्य में, ठीक है, निर्माण कार्य में प्रयुक्त होती है, और निर्माण कार्य में ये प्रयुक्त होती है। देखिए पश्चिमी हिमालय में ही कुछ और वन भी पाई जाती हैं, आर्द्र शीतोष्ण जो वन है, आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध वाले जो वन आपने अभी देखे, इसी में ही कुछ और वन पाए जाते हैं यहाँ पर, जैसे आपने देवदार वाले वन देख लिए, इसी में ही आप नोट करेंगे यहाँ पर। इसी तरह चिनार और वालन जिसकी लकड़ी कश्मीर हस्तशिल्प के लिए इस्तेमाल होती है, ठीक है, ये पश्चिमी हिमालय में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यानी इसी तरह चिनार और वालन ये जो जिनकी लकड़ी जो है कश्मीर में हस्तशिल्प के रूप में इस्तेमाल करते हैं, ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं पश्चिमी हिमालय के क्षेत्र में, ठीक है, यानी कि यहीं पर आप पाए जा रहे हैं, जिसका जिक्र मैंने किया था अभी वो ऊपर आपको, यानी कि यही श्रृंखला जो है एक हज़ार से दो हज़ार मीटर वाली ऊंचाई आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध में देवदार के वृक्ष भी पाए जा रहे हैं और आपके पश्चिमी हिमालय वाले रीजन में चिनार और बालन भी पाए जा रहे हैं, ठीक है, समझने वाली बात है। अब यहाँ पर अब थोड़ा ऊपर बढ़ रहे हैं, अब जैसे फिर से यहाँ ऊंचाई का स्तर चेंज हुआ है। अब यहाँ पर अगला पॉइंट है, थर्ड पॉइंट है, अब यहाँ पर आएगा ब्लू पाइन और स्प्रूस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हिमालय की वनस्पतियों में ब्लू पाइन और स्प्रूस ये 2225 से लेकर 3048 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं, ठीक है। यानी कि आप लिख लेना कि ब्लू पाइन और स्प्रूस 2225 से लेकर 3048 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं, ठीक है। और इससे अधिक ऊंचाई पर अगर हम जाएंगे, यहाँ पर इससे अधिक ऊंचाई पर जैसे ही हम जाएंगे तो यहाँ पर एल्पाइन वन और चरागाह पाए जाते हैं। इससे ऊपर जाने पर यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? एल्पाइन वन और चरागाह।
ठीक है, यानी एल्पाइन वनस्पतियाँ जो होती हैं, घासनुमा वनस्पतियाँ जो होती हैं, सवाना घास तरह की तरह की, ठीक है, तो वो यहाँ पे वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। अब देखिए इनकी विशेषता ये है अल्पाइन वनों की, ये यहाँ पर बात हो रही है ब्लू पाइन और स्प्रूस की जो बात हुई है, ये पश्चिमी हिमालय के वनों की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, समझना पड़ेगा बार बार हमें। तो पश्चिमी हिमालय के वनों की ये बात हो रही है, ब्लू पाइन और स्प्रूस वाली आपने देखी। तो यहाँ पर क्या होता है कि एल्पाइन वगैरह वाली जो वनस्पतियाँ यहाँ पे उगती हैं और यहाँ पर चरागाह बन जाती हैं, तो यहाँ पर कुछ जो आपकी जनजातियाँ हैं, जैसे ऋतु प्रवास करने वाली जनजातियाँ हैं, ठीक है, इसी में लिख लेना सेकंड थर्ड का सब पॉइंट कि ऋतु प्रवास करने वाले समुदाय जैसे गुज्जर, बकरवाल, गड्डी और भोटिया इन चरागाहों का पशुचारण के लिए भरपूर प्रयोग करते हैं। किन चरागाहों का? एल्पाइन और वनों और चरागाहों, यानी एल्पाइन वनों में चरागाह जो पाए जाते हैं, इन्हीं में जो ऋतु प्रवास करने वाली जातियां हैं वो इनका प्रयोग करती हैं, ठीक है। ये सब पॉइंट करके इसी में लिख लेना, थर्ड का सब पॉइंट करके। अब अगली ऊंचाई यहाँ पर दर्शाई गई है, चौथा पॉइंट, तीन हजार से चार हजार मीटर वाली ऊंचाई, ठीक है। अब तीन हजार से चार हजार की मीटर की ऊंचाई पर यहाँ पर बताया गया है सिल्वर फर, ठीक है, यहाँ लिख लेना तीन हजार से चार हजार मीटर की ऊंचाई पर silver fir, juniper, pine, birch, rhododendron आदि वृक्ष मिलते हैं, ठीक है। यानी हिमालय में अगर हम देखें तो तीन हजार से लेकर चार हजार मीटर की ऊंचाई पर ये वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए सबसे ऊपर, इससे भी ऊपर अगर हम ऊंचाई पर जाएं, अधिक ऊंचाई वाले भागों में, तो वहां पर हमें केवल और केवल बर्फ मिलेगी। बर्फ में वहां पर मॉस और लाइकेन यानी काई टाइप की वनस्पतियां होती हैं। तो यहाँ पे पांचवा पॉइंट नोट कर लेना कि अधिक ऊंचाई वाले भागों में टुंड्रा वनस्पति, जिसे हम काई लाइकेन जो होती है मॉस वगैरह, यानी टुंड्रा वनस्पति की संज्ञा देते हैं, तो ये वनस्पति पाई जाती है, ठीक है। अब देखिए हिमालय के बारे में एक बात और है, उस बात को भी यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ। हिमालय के बारे में एक बात ये है, देखिए अगर हम थोड़ा सा मैप में जाएं, मैप में मैं पहुँच रहा हूँ यहाँ पर, और थोड़ा सा मैं अभी इरेजर लेकर इसे मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। इरेजर से इसे थोड़ा मिटा दे रहा हूँ और थोड़ा अच्छे से समझने में आपको दोबारा में आ जाएगा, इसलिए यहाँ पे मिटा दिया। अब मैं आपको यहाँ पर चलिए कोई नया पेन ले लेता हूँ। देखिए आप जानते हैं हमारे हिमालय की स्थिति अगर देखें तो हिमालय का ये जो हिस्सा आप देख पा रहे हैं, नीचे वाला हिस्सा, ठीक है, ये दक्षिणी ढाल बोला जाता है, साउथ रीजन बोला जाता है, साउथ यानी दक्षिण दक्षिण वाला हिस्सा बोला जाता है, और ये ऊपर वाला हिस्सा जो है ये उत्तर वाला हिस्सा बोला जाता है, यानी ऊपर वाला हिस्सा उत्तर वाला। कुछ इस तरह से समझ सकते हैं। इस तरह से हम एक चित्र बना लिया, हमने एक चित्र बना लिया ये करके, ठीक है। इधर हम मान लेते हैं कि ये जो हिस्सा है ये साउथ वाला हिस्सा है और ये हिस्सा जो है नॉर्थ वाला हिस्सा है। अब साउथ वाला हिस्सा हमारा ये वाला है, यानी इसी तरह से, यानी कि चूंकि मैं थ्री डी तो दिखा नहीं सकता, थ्री डी इमेज नहीं बना सकता, ठीक है, तो कुछ इस तरह का ये जिक्र ऐसे करके यही है, मान लीजिए ये ऐसे करके है। तो साउथ वाले हिस्से में आप देखते हैं होंगे कि तमाम हमारे यहाँ जो मानसून वगैरह हैं, दक्षिण पश्चिमी मानसून वगैरह हो, वो सब मानसून इस तरह से जाते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर इस पहाड़ी से टकराकर अच्छी खासी वर्षा भी करते हैं इसकी गिरिपाद में यहाँ पर, और इस वजह से इस क्षेत्र में अच्छे खासे वन भी पाए जाते हैं। यानी कहाँ पर, यानी आपको इस क्षेत्र में अच्छे खासे जो है यहाँ पर वन भी देखने को मिलेंगे, इस वजह से वर्षा होती है। वहीं इसका जो पूर्व वाला रीजन है, हिमालय का पूर्व वाला हिस्सा, यानी ये वाला हिस्सा, ये वहाँ ये वाला हिस्सा, ये बिल्कुल बंजर पाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर वनस्पतियाँ बहुत कम पाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर जलवायु की भिन्नता की वजह से यहाँ पे वर्षा वगैरह जो पर्याप्त नहीं हो पाती इस रीजन में, क्योंकि वृष्टि छाया में पड़ता है ये वाला प्रदेश, तो यहाँ पे वनस्पतियों में भिन्नता देखने को मिलती है। तो अक्सर याद रखना आप कि अगर आपसे कहीं पूछा जाए कि हिमालय की किस तरफ की वनस्पतियाँ, दक्षिण की ओर वाली या उत्तर की ओर वाली, तो हिमालय की जो दक्षिण की ओर वाली यानी इस रीजन के नीचे की जो वनस्पतियाँ हैं, इस रीजन में यहाँ पे ज़्यादा जो है वनस्पति पाई जाती हैं अपेक्षाकृत उत्तर वाले रीजन के। उत्तर वाले में, उत्तर में ऊपर की तरफ, चीन की तरफ, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तिब्बत की तरफ वनस्पतियाँ ना के बराबर हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोट करके अब आप लिख लेना तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोट करके अब आप लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आप नोट करके लिखेंगे यहाँ पर कि हिमालय के हिमालय के शुष्क उत्तरी ढालों की तुलना में, हिमालय के शुष्क उत्तरी ढालों की तुलना में, ठीक है, या ढालों की अपेक्षा दक्षिणी ढालों पर अधिक वनस्पति पाई जाती है। नोट करके हिमालय के शुष्क उत्तरी ढालों की अपेक्षा दक्षिणी ढालों पर अधिक वनस्पति पाई जाती है। तो ऐसे करके तो भाई आपने ये तो देख लिया पर्वतीय वनों में, पहले उत्तर भारत के पर्वतीय वन देख लिए। अब चलिए दक्षिणी पर्वतीय वन यानी दक्षिण भारत के पर्वतीय वन है, ये क्या कहते हैं ये भी देख लेते हैं, ठीक है। यानी दक्षिण भारत के पर्वतीय वनों की स्थिति भी हम इनका आकलन भी कर लेते हैं। तो अगली सेकंड सब हेडिंग आपकी डालेंगे यहाँ पर, इसमें पर्वतीय वनों में दक्षिण पर्वतीय वन, ठीक है, इसमें पॉइंट लिखेंगे। देखिए ये दक्षिण पर्वतीय वन है, यहाँ पे बताया गया है प्रायद्वीप में ये तीन भागों में मिलते हैं, पश्चिमी घाट, विंध्याचल और नीलगिरी पर्वत। देखिए ये पश्चिमी घाट वाला रीजन है, यहाँ पर ये रीजन एक विंध्याचल वाला रीजन ऊपर पड़ता है, ठीक है, यहाँ पर तो ऐसे करके बताया गया है कि भाई तीन जगहों पर ये मिलते हैं। तो लिख लेते हैं वन बाई वन करके इसमें पहला पॉइंट, ठीक है, पहला पॉइंट यही है कि प्रायद्वीप के ये तीन भागों में मिलते हैं, पश्चिमी घाट, विंध्याचल और नीलगिरी पर्वत श्रृंखलाएं। देखिए मैंने आप लोगों से पहले एक बात बोली थी और वो बात मैं दोबारा फिर बोल रहा हूँ कि जिन लोगों ने अब तक ऑक्सफोर्ड एटलस नहीं लिया है वो ऑक्सफोर्ड एटलस ले लें, क्योंकि ऑक्सफोर्ड एटलस ना होने की अवस्था में आप लोग जो है बहुत सारी चीज़ें मिस कर जाते हैं, ठीक है। यानी मैं बहुत सारी चीज़ें बताने वाला होता हूँ, अब आप बार बार हो सकता है कभी कभी यहाँ पे आपको समझ में नहीं आता हो, तो आपके पास अगर किताब वगैरह हो ऑक्सफोर्ड एटलस वाली जिसमें मैप वगैरह बने होते हैं, उससे जो होगा आपको समझने में आसानी होगी, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर हर चीज़ को बारीकी से इंगित किया गया है। तो आप ऑक्सफोर्ड एटलस जल्दी से ले लें, क्योंकि आप जियोग्राफी के स्टूडेंट हैं तो आपके पास होनी चाहिए। देखिए ऑक्सफोर्ड एटलस हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है, ठीक है। तो यहाँ पर वही है, आप लिख लेना यहाँ पर कि दक्षिण पर्वतीय वन, ये यहाँ पर ये प्रायद्वीप के तीन भागों में मिलते हैं, कहाँ कहाँ वो आपने तीनों स्थान लिख लिए, पहला पॉइंट नोट कर लिया। अब देखिए इसमें सब पॉइंट लिख लेना, इनकी विशेषता ये है कि ये श्रृंखलाएं उष्णकटिबंध में पड़ती हैं, यानी कि अगर हम दक्षिण पर्वतीय वनों की बात करें तो दक्षिण पर्वतीय वनों में ये कहाँ पड़ रहे हैं, उष्णकटिबंध में पड़ रहे हैं, क्योंकि ऊपर तो कर्क रेखा है और नीचे विषुवत रेखा है, इनके बीच में पड़ रहे हैं, यानी कर्क यानी उष्णकटिबंध में ये वन पड़ते हैं, यानी अच्छी खासी वर्षा वाले स्थान में ये पड़ रहे हैं, ठीक है, ये बात यहाँ पर कही गई है। तो यहाँ पर सब पॉइंट लिख लेना, ये श्रृंखलाएं उष्णकटिबंध में पड़ती हैं और इनकी, ठीक है, ये नोट कर लिया होगा, और समुद्र तल से इनकी ऊंचाई जो है लगभग 1500 मीटर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर इनकी ऊंचाई जो है कम होने की वजह से यहाँ पर शीतोष्ण कटिबंध और निचले क्षेत्रों में उपोष्ण कटिबंधी प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। सबसे ऊपर शीतोष्ण कटिबंध के नीचे उपोष्ण टाइप की, ठीक है, यानी कि आप बोल सकते हैं शीतोष्ण और उष्ण के बीच की स्थिति एक उपोष्ण स्थिति कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसी में सब पॉइंट लिख लेना, यहाँ ऊंचाई वाले क्षेत्र में शीतोष्ण कटिबंधी और निचले क्षेत्रों में उपोष्ण कटिबंधी प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। ये पहले का सेकंड सब पॉइंट है, ठीक है। अब यहाँ पर आ, कुछ वन हैं जैसे नीलगिरी में पाए जाते हैं, ठीक, केरल में पाई जाती है नीलगिरी पहाड़ियाँ, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक सम्मिलित रूप से। तो सेकंड पॉइंट यही है कि नीलगिरी, अन्नामलाई और पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधी वनों को शोलास, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट और लगभग यानी कि कम से कम 50-60 बार पूछा गया है क्वेश्चन ये, और 50-60 जगह मैंने देखा भी है ये, ठीक है, कि शोलास किन्हें कहते हैं, किन वनों का उदाहरण है, शीतोष्ण कटिबंधी वनों का उदाहरण है ये, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट यही है कि नीलगिरी, अन्नामलाई और पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधी वनों को शोलास के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब देखिए शोलास वनों के कौन कौन से वृक्ष प्रमुख हैं, तो लिख लेना इसमें सेकंड का सब पॉइंट, इन वनों में पाए जाने वाले वृक्ष जो है मंगनोलिया, लैरेल, सिनकोना और बैटल का आर्थिक महत्व है, ठीक है। अब देखिए इसी प्रकार के शोलास वन प्रकृति वाले वृक्ष जो है सतपुड़ा और मैकाल श्रेणियों में भी पाए जाते हैं। ये सब पॉइंट सेकंड का सेकंड सब पॉइंट करके लिख लेना, ठीक है। देखिए अगले हेडिंग आपकी जो है ये है वेलांचली व अनूप वन, ठीक है, यानी प्राकृतिक वनस्पति में हमारी अगली वनस्पति का प्रकार है बेलांचली और अनूप वन। बेलांचल होता क्या है? बेलांचल वह क्षेत्र होता है जो जल जलमग्न होता है, जैसे झील वाला एक क्षेत्र हुआ या समुद्र के साइड के जो क्षेत्र हैं जलमग्न है, वहाँ पे वनस्पतियाँ कुछ पाई जाती हैं, वो बेलांचली में आ जाते हैं। अनूप का मतलब होता है दलदली, ठीक है, इन दलदल वाले इलाके हैं वहाँ पर वनस्पतियाँ उग रही हैं। वैसे अनूप का मतलब अगर हम पर्यायवाची में देखें अनूप माने तालाब भी होता है, लेकिन यहाँ पर हम दलदली से लगाते हैं अर्थ, ठीक है, ज्योग्राफी में दलदली से अर्थ लगाते हैं। तो अगर बात करें इसकी तो भारत में स्थिति क्या है? देखिए भारत में जो है लगभग उनतालीस लाख हेक्टेयर भूमि आर्द्र है, यानी वेट है, ठीक है, पहला पॉइंट तो आपका यही है। और इसके 70 परसेंट भाग पर हमारे यहाँ चावल की खेती की जाती है, यानी हमारे यहाँ लगभग सत्तर परसेंट, उनतालीस परसेंट, उनतालीस लाख हेक्टेयर भूमि जो है आर्द्र है, वेट है, ठीक है। तो इसमें सत्तर परसेंट भाग पर हमारे यहाँ क्या किया जाता है, चावल की खेती की जाती है। पहला पॉइंट तो आप ही नोट कर लेना। अब देखिए यहाँ पर हमने आपने एक चीज़ पढ़ी होगी, आपने पढ़ा होगा रामसर कन्वेंशन, जिसे रामसर अधिवेशन के नाम से जानते हैं, रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं। ये आर्द्र भूमि है, यानी आपकी जो वेटलैंड्स हैं इनके संदर्भ में ये यहाँ पर एक समझौता है और ये, ये ईरान में एक जगह है रामसर साइट, तो वहाँ से हुआ था 1971 में। तो इसके तहत हमारे देश में कितनी आर्द्र भूमियाँ चिन्हित हैं वो बात यहाँ पे बताई गई है, तो वही बात यहाँ पे कही गई है। तो ये नोट करके ये लिख लेना। देखिए ये आगे पढ़ने को आपको मिलेगा और आप ई बी एस में, इन्हें इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी वाली बुक में आप ये डिटेल में पढ़ेंगे वहाँ पर, इसलिए यहाँ पर इसका पूरा मैं नहीं बताऊँगा। तो यहाँ नोट करके लिख लेना कि ओडिशा में चिल्का और भरतपुर में केवलादेव राष्ट्रीय पार्क ये अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों के अधिवेशन, ब्रैकेट में रामसर अधिवेशन के अंतर्गत रक्षित जल कुक्कुट आवास हैं, ठीक है, यानी वेटलैंड्स हैं, रक्षित आवास हैं या जल कुक्कुट आवास, जो भी लिख पाए आप लिख लेना आप, ठीक है। अब देखिए वर्तमान में अगर बात करें तो वर्तमान में भारत में 26 रामसर साइट्स हैं, लिख लेना इसी में सब पॉइंट करके नोट में ही कि वर्तमान में भारत में 26 रामसर साइट्स हैं, ठीक है, रामसर साइट्स हैं, ये आपने लिख लिया होगा। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है कि अपने देश में जो आर्द्र भूमियाँ हैं, वेटलैंड्स हैं, इनको कितने भागों में डिवाइड किया है। देखिए हमने देश में पाई जाने वाली जो आर्द्र भूमियाँ हैं इनको हमने आठ भागों में विभाजित कर लिया है। आठ भाग कौन कौन से हैं तो उनके बारे में देखिए मैं तो ये कहूँगा कि आप लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ये जो भाग हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो इसलिए यहाँ पे लिख लेंगे तो ये बेटर रहेगा। तो यहाँ सेकंड पॉइंट आप नोट कर लेना कि हमारे देश की आर्द्र भूमि, देश की आर्द्र भूमियों को आठ भागों में रखा गया है। पहला सब पॉइंट आप यहाँ पे लिख लेना, लिख लेना, शॉर्ट शॉर्ट में लिखवाऊंगा मैं यहाँ पर। दक्षिण में दक्कन पठार, दक्षिण में दक्कन पठार के जलाशय और दक्षिण पश्चिमी तटीय क्षेत्र की लैगून, ठीक है, दक्षिण पश्चिमी तटीय क्षेत्र की लैगून। सेकंड सब पॉइंट राजस्थान, गुजरात और कच्छ की खारे जल वाली भूमि, ठीक है, कि खारे जल वाली भूमि, ठीक है, ये second sub point. Third sub point, अगला सब पॉइंट गुजरात, राजस्थान, ठीक है, और एमपी की ताजे जल वाली झीलें, ठीक है, या ताजे जल वाली झीलें या जो जलभूमि, ऐसे करके लिख लेना आप, ठीक है। चौथा सब पॉइंट भारत के पूर्वी तट पर डेल्टाई आर्द्र भूमि और लैगून, ठीक है, यानी आप लिख लेना भारत के पूर्वी तट पर डेल्टाई क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पांचवा सब पॉइंट गंगा के मैदान, ठीक है, गंगा के मैदान का ताज़ा जल क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ब्रह्मपुत्र घाटी, यानी आप लिख लेना अगला सब पॉइंट, छठवां सब पॉइंट ब्रह्मपुत्र घाटी और उत्तर पूर्वी भारत के कच्छ, ठीक है, जलदली प्रदेश, ठीक है, और अनूप क्षेत्र, ठीक है, कच्छ और अनूप क्षेत्र लिख लेना आप, यानी ब्रह्मपुत्र घाटी के, ब्रह्मपुत्र घाटी और उत्तर पूर्वी भारत के कच्छ एवं अनूप क्षेत्र, ठीक है। सातवें में हमने डिवाइड किया है कश्मीर और लद्दाख की पर्वतीय झीलें, ठीक है, और नदियां। और आठवें में है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के, ठीक है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के मैंग्रोव वन, ठीक है।
तो जो जो मैंने लाइनें बोली हैं उसी के अकॉर्डिंग लिखना, पूरी भाषा में लिखना तो थोड़ा शॉर्ट हो जाएगा ये, ठीक है। अब यहाँ पर बात कही गई है मैंग्रोव। मैंग्रोव क्या होता है? मैंग्रोव खारे पानी में उगने वाली वनस्पतियाँ होती हैं, ठीक है। अब देखिए इनकी विशेषता ये होती है कि भाई इनकी जड़ें इस तरह से निकल आती हैं पानी में से बाहर, इस तरह से निकल आती हैं, नुकीली जड़ें टाइप इस तरह से हो जाती हैं ऊपर की तरफ, यानी ये पानी है और इनमें इस तरह से ऊपर की तरफ ये जड़ें ऐसे करके निकल आती हैं मैंग्रोव वनों की, ये विशेषता होती है, जड़ें इस तरह से निकल आती हैं ऊपर की तरफ, ठीक है। ये तो ये विशेषता होती है और खारे पानी में ये वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट अब आप लिख लेना यहाँ पर कि मैंग्रोव लवण, ठीक है, मैंग्रोव कहाँ पाए जाते हैं? लवड़ी यानी कि खारे पानी में, ठीक है। लवण कक्ष, ज्वारी संकरी खाड़ी यानी ज्वार वाली संकरी खाड़ी में, यहाँ पे पंक मैदान जो है, ठीक है, और ज्वारनद मुख, ज्वारनद मुख का मतलब आप जानते होंगे एस्चुअरी, यहाँ पर आ, मीठा पानी का जल खारे पानी के जल में आगे मिल जाता है तो उसे जगह पर ज्वारनद मुख मिलता है, ज्वारनद मुख बनता है ज्योग्राफी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इन क्षेत्रों पर ये उगते हैं। थर्ड पॉइंट आपका यही है, ठीक है। देखिए एक बात मैं बताऊंगा आपको, बहुत हिंट की एक बात बता रहा हूँ। जैसे ज्योग्राफी में आपको कोई शब्द समझ में ना आए तो उसका एक तरीका ये होता है कि ज्योग्राफी का जो अंतिम चैप्टर है, यानी किसी बुक का, जैसे कुछ किताबों में क्या कर रखा है कि हर बुक के जैसे आप देख रहे होंगे पॉलिटी जब हमने पढ़ी एनसीईआरटी की तो पॉलिटी में चैप्टर बाय चैप्टर उन्होंने दे रखा है, जबकि कुछ किताबों में जैसे क्या कर, करते हैं एनसीईआरटी वाले, ये लोग ये करते हैं कि सबसे अंतिम चैप्टर जो होता है, जैसे इसमें शायद सातवां चैप्टर अंतिम है, तो सातवें चैप्टर के एंड में जितने भी विशिष्ट वर्ड हैं जो कि ज्योग्राफी में यूज होते हैं उन सभी का अर्थ दे रखा है। अब जैसे मान लीजिए कभी-कभी क्या होता है कि आपके सामने नोट्स रखे हैं और आपको याद नहीं आ रहा है और उस समय अगर मेरी वीडियो में ढूंढेंगे तो आपको बहुत समय व्यर्थ होगा, तो बेटर ये है कि आप ज्योग्राफी किताब में अंतिम चैप्टर निकालिए और अंतिम चैप्टर का सबसे लास्ट वाले पन्ने पर पहुंचिए, वहाँ पर सारे अर्थ लिखे होते हैं कि इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ क्या है, ज्योग्राफी के टर्म्स में इसका अर्थ क्या है, तो ऐसे करके वो चीज़ें आपको आसानी से प्राप्त पता चल जाएंगी, ठीक है। उसके लिए आपको कहीं भागना नहीं है, भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये मैंने ये आपको बताया, शायद बहुत कम लोगों को पता होगा इसके बारे में, तो यहाँ पर आपने नोट कर लिया, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट तो नोट कर लिया है, तटीय क्षेत्रों में उगते हैं। अगर भारत में मैंग्रोव क्षेत्र की बात करें तो भारत में मैंग्रोव वन 6740 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हैं, जो विश्व के मैंग्रोव क्षेत्र का 7% है, ठीक है। हमारे भारत में कहाँ कहाँ पाई जाती हैं? छठे तीसरे का सब, सेकंड सब पॉइंट, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह, पश्चिम बंगाल के सुंदरबन डेल्टा में ये हमारे यहाँ अत्यधिक विकसित हैं। इसके अलावा ये इसी में सब पॉइंट, थर्ड सब पॉइंट, इसके अलावा ये कहाँ कहाँ महानदी, गोदावरी और कृष्णा नदियों के डेल्टाई भाग, क्योंकि वहाँ पर ये खारे पानी से आगे मिल जाती हैं नदियाँ, तो इन जगहों पर भी ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपने थर्ड का तीनों सब पॉइंट तीसरे के लिख लिए होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगली हेडिंग जो है भारत में वन आवरण, यानी भारत के कितने क्षेत्र में जो है वन पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर दो स्थितियां हैं भारत में वन आवरण की। पहली तो स्थिति यह है कि भारत में आपने देखा होगा एक राजस्व विभाग है, राजस्व विभाग जो है वनों के आंकड़े बताता है। राजस्व विभाग जो होता है वो राज्यवार होता है, यानी हर राज्य का अपना राजस्व विभाग होता है, तो राज्यवार ये आंकड़े बताता है कि भाई हमारे राज्य में कितने कितने वन हैं।
और यहाँ पर जो राजस्व विभाग वाले आंकड़े होते हैं वो ज़्यादा प्रामाणिक नहीं होते हैं, क्योंकि राज राजस्व विभाग क्या करता है, बहुत सारी ऐसी जगहों को भी काउंट कर लेता है जहाँ पर वन नहीं पाए जाते हैं। पहले कभी वन थे लेकिन उन्होंने काउंट कर लिया, उनकी वहाँ पर भाषा में है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात बताई गई है कि वर्तमान में अगर राजस्व विभाग से प्राप्त आंकड़ों के अगर अनुसार देखें, ठीक है, तो भारत में तेईस दशमलव दो आठ प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसी में सब पॉइंट आप लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है, आ, इसी में सब पॉइंट लिखेंगे आप। देखिए यहाँ पर वही बात है, वन क्षेत्र यहाँ पर लिख लेना कि वन क्षेत्र राज्यों के राजस्व विभाग से प्राप्त होता है, ठीक है। सॉरी यहाँ पे ऊपर वाली लाइन लिखवानी थी यहाँ पर, आ, तो यहाँ पर ऊपर वो लाइन लिख लेना, यहाँ पर कि वन क्षेत्र राजस्व विभाग के अनुसार अधिसूचित क्षेत्र है, चाहे वहाँ वृक्ष हों या ना हो, ठीक है। यानी वन क्षेत्र राज्यों के राजस्व विभाग के अनुसार अधिसूचित क्षेत्र है, चाहे वहाँ पर वन हो या ना हो, ठीक है। जबकि इसी में सब पॉइंट, सेकंड सब पॉइंट, पहले का पहला सब पॉइंट, ये पहले का सेकंड सब पॉइंट। जबकि वन आवरण, वन देखिए दो दो टर्म्स यहाँ पे यूज हो रहे हैं। यहाँ पे पहला टर्म्स यूज हो रहा है वन क्षेत्र, ठीक है, और दूसरा यूज हो रहा है आवरण, यानी कि वन आवरण। अब देखिए इन दोनों में डिफरेंस है। वन क्षेत्र किसके द्वारा निकाला जा रहा है? राजस्व विभाग के द्वारा, यानी राज्यों का जो राजस्व विभाग है, ठीक है, तो राजस्व विभाग बता रहा है। और वन आवरण के लिए बताने वाले कौन है आपके? इसरो है, ठीक है, इसरो बता रहा है। इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट की कुछ साइट्स वगैरह हैं, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय वगैरह, जो सैटेलाइट वगैरह की मदद से ये यहाँ पर पता करते हैं कि भाई कितना हमारे यहाँ वन क्षेत्र है, ठीक है। तो ये वाले इसरो से जो आंकड़े इसरो के सैटेलाइट के जरिए निकाले जाते हैं आंकड़े, ये प्रामाणिक माने जाते हैं। तो यहाँ पर इसी में सेकंड सब लिख लेना कि जबकि वन आवरण प्राकृतिक वनस्पति का झुरमुट है और वास्तविक रूप से वनों से ढका है, ठीक है। इसकी पहचान लिख लेना, इसकी पहचान वायुचित्रों और उपग्रह से प्राप्त चित्रों से की जाती है। वायुचित्र का मतलब जो एरोप्लेन वगैरह उनसे चित्र लिए जाते हैं कुछ इलाकों के, या फिर सैटेलाइट वगैरह से चित्र लिए जाते हैं, इनसे इनकी पहचान की जाती है। तो अब आपके सामने दो टर्म टर्म हो गए, वन क्षेत्र और वन आवरण, ठीक है। यानी वन क्षेत्र राज्यों के द्वारा और वन आवरण जो होता है वो ऑथेंटिक रूप में सैटेलाइट की मदद से प्राप्त किया जाता है। वन आवरण ज़्यादा ऑथेंटिक होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे यहाँ पर इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2011 की दिखाई गई है, ठीक है, जबकि वर्तमान में आपकी 2019 की रिपोर्ट आ चुकी है। और बड़े दुर्भाग्य की बात यह है कि आपके एनसीईआरटी वाले बड़े लेजी हैं। 2020-21 का सेशन चल रहा है इनका, यानी कि नई किताब है ये, आप जिस किताब से कवर कर रहे हैं वो एकदम नई किताब है, 2020-21 के सेशन वाली किताब है, लेकिन इन्होंने अब तक वो किताब अपडेट नहीं की है। ये दुर्भाग्य की बात है, यानी शायद आलसीपना है इनका, कुछ भी मान सकते हैं। इन्हें तो अपडेट करनी चाहिए थी, इन्होंने अपडेट नहीं की है, लेकिन मैं अपडेट कर पाऊंगा यहाँ पर। मैं यहाँ पर आपको सन 2011 की रिपोर्ट नहीं लिखवाऊंगा, जो वर्तमान में सन 2019 की रिपोर्ट आई है, ठीक है, इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 की, इसके अनुसार वन आवरण कितना है वो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आप लिख लेना अगला पॉइंट, सेकंड पॉइंट डाल के यहाँ पर, ठीक है, कि इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के अनुसार 2019 के अनुसार वास्तविक वन आवरण केवल, वास्तविक वन आवरण केवल कितना है, ये इक्कीस दशमलव जो जीरो पाँच नहीं है, ये कितना है हमारे यहाँ इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट है, इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट है। ये वास्तविक वन आवरण इतना है हमारे यहाँ, ये इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग है, ठीक है। देखिए मैं एक बात मैं आपको बता दूं, ज्योग्राफी में कुछ चीज़ें होती हैं परिवर्तित हो जाती हैं, कुछ चीज़ें यथावत चलती रहती हैं। तो, तो आप थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना, जैसे आने वाले समय में कभी ये चीज़ें परिवर्तित हों तो वहाँ पर नई रिपोर्ट आए उसके आंकड़े आप लिखने के लिए जगह हो वहाँ पर, ठीक है। अब देखिए इनमें से यहाँ पर अगर देखा जाए, ठीक है, तो यहाँ पे बताया गया है देश में वन और वृक्ष, यानी कि जो आपके वन हैं और वृक्षों का मतलब ये हुआ भाई रोड साइड जो वृक्ष लगे हुए हैं, ग्राम स्तर पर वृक्ष लगे हुए हैं, उन सबको काउंट कर दें तो हमारे यहाँ वनावरण कितना बनना है वो भी बता दे रहा हूँ मैं, ठीक है। तो सेकंड का सब पॉइंट अब आप यहाँ पर नोट करेंगे, सेकंड पॉइंट आपने जो लिखा है, यानी कि आपकी जो इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 है इसके अकॉर्डिंग इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब दूसरा बात यहाँ पे लिखेंगे देश में वनों और वृक्षों, वनों का मतलब ये प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले वन, और वृक्षों का मतलब ये हुआ कि राज्य स्तर पर जो आप शहरों में देखते होंगे वृक्ष, रोड के साइड में वृक्ष दोनों तरफ देखते होंगे, ठीक है, ग्रामीण स्तर पर वृक्ष वृक्ष देखते होंगे, उन सबको काउंट कर लें तो हमारे यहाँ बना जो है वनावरण कितना हो रहा है, तब हमारे यहाँ वनावरण जो हो रहा है वो चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट हो रहा है, पाँच छः परसेंट हो रहा है। तो ऐसे करके लिखेंगे आप कि देश में वनों और वृक्षों से आच्छादित, आच्छादित का मतलब होता है ढका हुआ, ठीक है, आच्छादित का अर्थ होता है ढका हुआ, ढका हुआ, कवर्ड, ठीक है, आच्छादित लिख लेना आप। आ, कुल क्षेत्रफल चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट है, ठीक है। अब देखिए इनमें से अगर देखा जाए तो हमारे देश में बारह दशमलव चार जीरो परसेंट पर क्या है, सघन वन है। सघन का मतलब बिल्कुल सघन है, दूर दूर नहीं है, ये सघन क्षेत्र है, सघन वन क्षेत्र है, बारह दशमलव वन जीरो परसेंट पर सघन वन है, ठीक है। और नौ दशमलव दो छः परसेंट पर यहाँ पर क्या है, नौ दशमलव दो छः परसेंट पर हमारे यहाँ, ठीक है, ये है विवृत वन, विवृत मतलब खुले वन, ठीक है, विवृत वन है, ठीक है। ये बात हो रही है आपकी इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट जो आपने भी आंकड़ा देखा था उसी की बात हो रही है ये, ठीक है। ये इतने में है हमारे यहाँ विवृत वन है, तो ये नोट कर लिया होगा आपने। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए आगे बढ़ने से पूर्व आपके नए आंकड़े मैं दिखा दे रहा हूँ, ये पुराने आंकड़े सब लिखे हुए हैं कि हमारे यहाँ हर राज्य में वनवार जहाँ पे भिन्नता पाई जाती है, तो यहाँ सब पुराने आंकड़े हैं और पुराने आंकड़े मैं यहाँ पर देना नहीं चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ आपको नवीनतम आंकड़े मिले हैं। देखिए आपके सामने नवीनतम आंकड़े हैं ये, ठीक है। देश में वन और वृक्षों से आच्छादित कुल क्षेत्रफल आपका कितना है, चौबीस दशमलव पाँच छः परसेंट जो आपने देख लिया, यानी आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल पर बनावट क्षेत्र कितना है, इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट नोट कर लिया आपने, ठीक है। यही वही सब चीज़ें बताई गई हैं कि कितना वनाच्छादित क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, वृक्षों से आच्छादित क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, कितने हमारे यहाँ पेड़ लगाए गए हैं वो बताया गया है यहाँ पे आंकड़ा, ठीक है। बना और वनाच्छादित जीरो दशमलव पाँच छः परसेंट की वृद्धि हुई है, ठीक है, तो बताया गया है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसमें, अब देखते हैं सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले राज्य के सबसे ज़्यादा वन किन राज्यों में पाए जाते हैं प्रतिशत के अकॉर्डिंग, यानी मान लीजिए राज्य का क्षेत्रफल है और राज्य के क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा भाग पे वन पाए जा रहे हैं, वो ऐसे राज्य कौन से हैं ये देखते हैं हम।
तो सब सर्वाधिक बनावट प्रतिशत वाले राज्य पहला आपका आता है, क्या आता है, मिजोरम, ब्रैकेट में लिख लेना पचासी दशमलव चार एक परसेंट। मिजोरम के बाद ऐसे अरो लगा देना, सेकंड पे लिख लेना आप यहाँ पर अरुणाचल, ठीक है, ब्रैकेट में आप लिख लेना अरुणाचल में यहाँ पर, ठीक है, उनासी दशमलव छः तीन परसेंट। थर्ड पर आप लिख लेना मेघालय, मेघालय में आप लिख लेना छिहत्तर दशमलव तीन तीन परसेंट। तीन ही लिख लीजिए, काफ़ी है तीन, ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं, तीन तक ही पूछी जाती श्रृंखला। तो पहले नंबर पे कौन सा है, मिजोरम, अरुणाचल और मेघालय, ये सर्वाधिक बनावट प्रतिशत वाले राज्य हैं इस नई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। सेकंड पॉइंट, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले राज्य, यानी ऐसे राज्य कौन से हैं जिनमें सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो पहले नंबर पे आता है आपका एमपी, एमपी में सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर है। सेकंड नंबर अरुणाचल में है छियासठ हज़ार छः सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर। थर्ड पर आता है आपका छत्तीसगढ़ पचपन हज़ार छः सौ ग्यारह वर्ग किलोमीटर। तो ये तीनों राज्यों के नाम नाम विद क्षेत्रफल लिख लेना, ठीक है। अब कुछ राज्यों में वन क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, वो राज्य कौन कौन से हैं, ठीक है, उनके नाम लिख लेना। कर्नाटक में वृद्धि देखी गई है एक हज़ार पच्चीस वर्ग किलोमीटर की, आंध्र प्रदेश में देखी गई है नौ सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर की, और केरला में देखी गई है आठ सौ तेईस वर्ग किलोमीटर की। तो ऐसे करके आपकी जो अभी नई रिपोर्ट है I S F R की दो हज़ार उन्नीस की, वो आपने नई रिपोर्ट के आंकड़े यहाँ पर लिख लिए हैं। चलिए अगली हेडिंग आपकी जो पड़ती है वन और जीवन। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि भारत में एक जनजाति तबका भी रहता है और जनजाति तबके के जो लोग हैं वो सदियों से वनों पर ही निर्भर रहे हैं, चाहे भोजन के लिए, फल के लिए, यानी जो कुछ उत्पाद उन्हें मिलते हैं वो वनों से भी प्राप्त करते हैं, वनों पर ही उनकी पूरी जीवन की क्रियाएं चलती हैं। और वर्तमान में अगर देखा जाए तो आप जानते हैं सरकार तरह तरह के नियम बना चुकी है ताकि वनों का दोहन ना हो। तो ऐसे में इनके लिए एक आर्थिक संकट, एक आवासीय संकट भी खड़ा हो गया है। क्या सरकार इनके लिए प्रतिस्थापित करने के लिए कदम उठा रही है, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर स्थिति बताई गई है, स्थिति का वर्णन किया गया है कि किस तरह से वन हमारे लिए लाभप्रद है, तो वही यहाँ पे बताया गया है। देखिए यहाँ पर अभी वर्तमान के जो मैंने आंकड़े उठा के देखे गवर्नमेंट के, तो अभी वर्तमान में आपके जिलों की संख्या तो है वही सात सौ अठारह, ठीक है, वर्तमान में, वर्तमान के आंकड़े, यहाँ पे पुराने आंकड़े लिखे हुए हैं पाँच सौ तिरानवे जिलों के, लेकिन जनजातीय जिलों वाली संख्या में परिवर्तन नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसमें लिख लेना कि भारत के सात सौ अठारह जिलों में से एक सौ अट्ठासी जनजातीय जिले, ठीक है, एक सौ अट्ठासी जनजातीय जिले हैं जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का तैंतीस दशमलव छः तीन परसेंट हिस्सा है, ठीक है। लेकिन देश का, इसी में लिख लेना, परंतु देश का साठ परसेंट, लगभग साठ परसेंट, उनसठ दशमलव छः एक मत लिखना, लगभग साठ परसेंट कर देना, लगभग साठ परसेंट। देखिए एक बात मैं बताऊं, कोई भी आंकड़ा मान लीजिए कोई आपको अगर एक्चुअल याद ना हो, जैसे कभी एग्जाम में लिख रहे हैं एक्चुअल याद ना आए तो उसे लगभग करके लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई आंकड़ा अट्ठावन है, ठीक है, या उनसठ है, अब उनसठ आपको कंफर्म नहीं है उनसठ दशमलव कितना है, तो लगभग में आप साठ भी लिख सकते हैं वहाँ पे लगभग करके, ठीक है, वो गलत नहीं माना जाएगा, सही माना जाएगा। तो यहाँ लगभग साठ प्रतिशत वन आवरण इन्हीं जिलों में पाया जाता है, ठीक है।
तो इससे आप ये बात तो कंफर्म हो गई कि भारत में जनजातीय जिले वन संपदा के धनी हैं, ठीक है, यानी और इसीलिए यहाँ पर जो जनजातीय जीवन है वो वनों से ज़्यादा ही जुड़ा हुआ है, ये बात आप स्पष्ट होगी इसमें। देखिए ये तो था आज हमारा यहाँ पे Part-1। इसके बाद अगला जो होगा वो Part-2 होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक साम्य बना के रखा है। काफ़ी अभ्यर्थियों का कहना था कि सर चैप्टर को अगर दो भागों में डिवाइड कर देंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, हम आसानी से समझ भी सकेंगे, आज आसानी से नोट डाउन भी कर सकेंगे। देखिए एक बात मैं आपको बता दूँ, आप नोट्स बनाइए प्रॉपर वे से, नोट्स आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। जो लोग ये सोच रहे हैं कि बिना नोट्स बनाए हम यूँ ही देख लेंगे और हम पास हो जाएंगे किसी एग्जाम में, वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, वो समय व्यर्थ गंवा रहे हैं। मेरा मानना ये है कि आपको इतनी अच्छी तरीके से नोट्स मैं बनवा के दे रहा हूँ और आप तब भी नोट्स नहीं बना रहे हैं, तो ये आपकी अकर्मण्यता है। तो आप यहाँ पे प्रॉपर वे में नोट्स खुद बना लीजिए, ठीक है, और प्रॉपर वे में नोट्स अगर बना लेंगे तो यकीन मानिए एग्जाम से पहले ये नोट्स आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देने वाले हैं। तो चलिए आज की बस इतना ही। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप लाइक शेयर करना ना भूलें। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।